Hello everyone, it is the seventh lecture of solution. जैसे कि आपको पता है हम सिक्स लेक्चर कंप्लीट कर चुके हैं इस यूनिट के, और मेरे को उम्मीद है आपने वो सभी लेक्चर देखे होंगे। हाँ, जिसने नहीं देखे तो मैं रिक्वेस्ट करूँगा प्लीज़ एक बार उनको ज़रूर देखो, क्योंकि ये टॉपिक है एक दूसरे से इंटर रिलेटेड है। अगर आपने लास्ट लेक्चर देखे होंगे तभी आपको अगले लेक्चर अच्छी तरह समझ में आ पाएंगे। और इन सभी लेक्चर के लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन में नीचे दे रखे हैं, तो प्लीज़ एक बार उनको ज़रूर देखो। जैसे कि हमने लास्ट लेक्चर किया था type of non ideal solution, mean non ideal solution showing positive deviation from Raoult's law, and second topic किया था हमने non ideal solution showing negative deviation from Raoult's law, यानी positive deviation and negative deviation का कंसेप्ट किया था। तो उसके अंदर लास्ट में एक टॉपिक आता था azeotropes, azeotropic mixture, यानी जो पॉजिटिव डेविएशन शो करते हैं वो क्या शो करेंगे, मिनिमम बॉइलिंग azeotropes, और जो नेगेटिव डेविएशन शो करते थे वो क्या शो करते थे, मैक्सिमम बॉइलिंग azeotropes. तो अब आता है azeotropes क्या है, तो हम स्टडी कर लेते हैं what is azeotropes now. Okay, देखो what is azeotropes now. तो azeotropes क्या हो गई, azeotropic mixture, एजोट्रोपिक और constant boiling mixture दो नेम है इनके, एजोट्रोपिक। तो डेफिनेशन से पहले मैं कुछ कंडीशन बता देता हूं कि azeotropic mixture होते क्या, ताकि आपको डेफिनेशन अच्छे से समझ में आ पाए। फर्स्ट कंडीशन क्या है, बाइनरी सॉल्यूशन। जो azeotropic mixture होगा या सॉल्यूशन होगा वो एक बाइनरी सॉल्यूशन होगा। बाइनरी मीन वन सॉल्यूट होगा और दूसरा क्या होगा उसके अंदर, वन सोलवेंट होगा, ए और बी। जैसे मेरे पास क्या है, ए सोलवेंट है और बी क्या है मेरे पास, सॉल्यूट। तो मेरे पास सॉल्यूशन प्रिपेयर हो जाता है ए बी। ओके, तो ये बाइनरी होगा। नेक्स्ट, फिक्स कॉम्पोजिशन। अब फिक्स कॉम्पोजिशन का मीनिंग क्या होगा कि जैसे आप सॉल्यूट और सोलवेंट को ऐड करोगे तो आपका सॉल्यूशन फिक्स्ड कॉम्पोजिशन गेन कर लेता है। अब फिक्स्ड कॉम्पोजिशन का मीनिंग ये होता है यहाँ कि जैसे ये फिक्स्ड अमाउंट में हो गए। अब जैसे azeotropic mixture होता है ना, ये नहीं है कि आप दो मिक्सचर को ऐड करो वो सभी azeotropic mixture तैयार हो जाएंगे। कुछ स्पेसिफिक केमिकल ही होते हैं जो azeotropic mixture शो करते हैं। हर मिक्सचर एजोट्रोपिक नहीं होता। जैसे आपने कोई भी दो मिक्सचर को ऐड किया, सॉल्यूट प्लस सोलवेंट को, वो सभी एजोट्रोप नहीं बनेंगे, उसमें से कुछ ही होंगे। और जो बनेंगे उसके अंदर भी क्या होगी, कॉम्पोजिशन फिक्स होती है, या ये कह सकते हो कि अमाउंट फिक्स होगी। लाइक ऐसे समझो आप इसको, जैसे मेरे पास एक सॉल्यूशन है इथेनॉल प्लस वाटर का, यानी ए मैंने क्या लिया इथेनॉल और बी क्या लिया मैंने वाटर ऐड किया।
इथेनॉल आपका सॉल्वेंट होगा और वाटर क्या होगा आपका सॉल्यूट होगा। अब इसके अंदर भी अमाउंट फिक्स होगी, जो इथेनॉल है उसकी अमाउंट कितनी होगी आपके पास 95% होगी। अगर कम ज़्यादा कर देते तो आपका azeotropic mixture नहीं प्रिपेयर होगा भाई वो। सेकंड वाटर, वाटर कितना होगा इसके अंदर 5%, यानी 95% इथेनॉल होगा और 5% क्या होगा वाटर। ये फिक्स कॉम्पोजिशन है, अगर आप इनकी अमाउंट चेंज कर देते हो तो azeotropic mixture नहीं रहेगा। तो ये था सेकंड पॉइंट, यानी फिक्स कॉम्पोजिशन होगी, ठीक है ना, फिक्स कॉम्पोजिशन होती है तो कॉम्पोजिशन इनकी फिक्स रहेगी हमेशा। Third point, boil at a constant temperature. जैसे azeotropic mixture की फॉर्मेशन होगी तो वो क्या करेगा, एक कांस्टेंट बॉइलिंग पॉइंट पे बॉयल होगा। जैसे आप मिक्स कर देते हो, ए और बी को मिक्स किया आपने, मान लो ए का बॉइलिंग पॉइंट वैसे मान लेते हैं 100 डिग्री सेल्सियस और इसका 80 डिग्री सेल्सियस, वैसे मानना है हमने ए और बी। जैसे ही वो सॉल्यूशन के अंदर जाएगा तो इन दोनों का कांस्टेंट बॉइलिंग पॉइंट हो जाएगा, मान लो वो आ जाता है 98 डिग्री सेल्सियस, ये कांस्टेंट होगा। जैसे ही आप दोनों को मिक्स कर देते हो तो कांस्टेंट बॉइलिंग पॉइंट गेन कर लेता है। ओके, अब देखो एग्जाम्पल्स के थ्रू समझ लेते हैं। जैसे इथेनॉल और वाटर है, आपने मिक्स किया दोनों को, जैसे आपने दोनों को मिक्स किया तो देखो इथेनॉल का बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है, या मैंने मिक्स किया इथेनॉल को C two H five O H और बी मैंने ले लिया वाटर एच टू ओ। अब आपको सभी को पता है जो इथेनॉल है उसका बॉइलिंग पॉइंट कितना होता है 351.5 केल्विन, और जो वाटर है 100 डिग्री सेल्सियस यानी 373 केल्विन, ये बॉइलिंग पॉइंट होता है वाटर का। दोनों को आप मिक्स कर देते हो, जो आपके पास सॉल्यूशन प्रिपेयर होगा एजोट्रोप, azeotropic mixture, उसका बॉइलिंग पॉइंट कितना आएगा 351 केल्विन आएगा और ये कांस्टेंट होगा। ओके, या फिर आप इसको ऐसे समझो जैसे वाटर, वाटर के अंदर मैं ऐड कर देता हूँ एच सी एल, ठीक है ना, वाटर प्लस एच सी एल होगा। वाटर होता है इसके अंदर 80%, ये फिक्स होती है क्योंकि कॉम्पोजिशन फिक्स है, तो एच सी एल कितना होगा 20%। अब वाटर का बॉइलिंग पॉइंट कितना होता है 373 केल्विन होगा, और एच सी एल का बॉइलिंग पॉइंट कितना होता है 188 केल्विन। ओके, वाटर का बॉइलिंग पॉइंट होता है 373 केल्विन और एच सी एल का बॉइलिंग पॉइंट होता है 188 केल्विन, 188 केल्विन। अब जैसे दोनों को आप मिक्स कर देते हो तो क्या प्रिपेयर होगा, एक azeotropic mixture प्रिपेयर होगा, और उस azeotropic mixture का जो बॉइलिंग पॉइंट है वो कितना आएगा 381.6 केल्विन। तो ये क्या कांस्टेंट है ना, तो कांस्टेंट बॉइलिंग पॉइंट गेन कर लेता है। देखो कॉम्पोजिशन भी क्या होगी, फिक्स। देखो वाटर और एच सी एल के लिए कॉम्पोजिशन ये थी और बॉइलिंग पॉइंट भी क्या हो गया उनका, कांस्टेंट हो जाता है। तो ये मीनिंग होता है बॉइलिंग पॉइंट और कॉम्पोजिशन कांस्टेंट और फिक्स होती है, वो बिल्कुल चेंज नहीं होगी। ओके, तो इसके बाद आ जाता है फोर्थ पॉइंट जो इंपॉर्टेंट है बिल्कुल, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन। ओके, तो फोर्थ पॉइंट आता है फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन नॉट पॉसिबल। अब पहले आप समझो फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन क्या होता है। डिस्टिलेशन क्या होता है? प्योर करना किसी चीज़ को, जैसे डिस्टिल, डिस्टिल्ड वाटर होता है, यानी वाटर कोई भी लिक्विड सब्सटेंस प्योर करना, उसको बोलते हैं डिस्टिलेशन, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन। और जैसे मान लो आपके पास दो लिक्विड है, अब दो लिक्विड को मान लो अलग अलग बॉइलिंग पॉइंट है, इसका माना था मान लो हंड्रेड और इसका वैसे मान लेते हैं एट्टी डिग्री सेल्सियस। अब जैसे दोनों को मिक्स करोगे, अभी azeotropes नहीं है, जैसे दोनों को मिक्स करोगे, मिक्स करने के बाद कोई सॉल्यूशन प्रिपेयर हो जाता है नॉर्मली, जो azeotropes नहीं है, azeotropic mixture नहीं है हमारे पास। जैसे मैं दोनों को बॉईल करता हूँ इसके अंदर, तो जैसे पहले टेम्परेचर क्या आएगा, एट्टी डिग्री सेल्सियस आएगा इसके अंदर, मैंने हीट दे रखी है यहाँ से बर्नर के साथ, ठीक है। तो एट्टी डिग्री सेल्सियस पे क्या होगा, जो आपका बी कंपोनेंट है वो वेपर में कन्वर्ट हो जाएगा जल्दी, और वो क्या करेगा, बाहर निकल जाता है, प्योर हो जाता है। जैसे हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पहुंचेगा फिर हमारा ए कंपोनेंट सेपरेट हो जाता है। यानी बॉइलिंग पॉइंट के बेस पे किसी लिक्विड को सेपरेट करना, उसको बोलते हैं हम फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन। नाइन्थ क्लास में आता है फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन, ठीक है ना। तो ये अलग हो जाते हैं। जैसे पेट्रोलियम देखा होगा आपने, पेट्रोलियम को जैसे ही आगे हम प्योर करते हैं, petrol, diesel, paraffin oil, natural gas, तो कैसे अलग करते हो? फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन से तो अलग करते हो, क्योंकि सबका बॉइलिंग पॉइंट अलग अलग होता है। जिसका बॉइलिंग पॉइंट पहले आ जाता है वो पहले प्योर हो जाता है, जिसका बॉइलिंग पॉइंट बाद में आता है, हाई होता है, वो बाद में प्योर होता है भाई, उसको बोलते हैं फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन। अब देखो फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन नॉट पॉसिबल, जितने भी azeotropic mixture हो गए उसके अंदर फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन पॉसिबल नहीं होती। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको नोट करो थोड़ा। Fractional distillation not possible, fractional distillation नहीं होगी। अगर फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन हो जाती है तो कांस्टेंट बॉइलिंग पॉइंट का जो पॉइंट है टेम्परेचर वाला, वो तो रॉन्ग हो जाएगा ना। तो azeotropic mixture वो होते हैं जहां कांस्टेंट बॉइलिंग पॉइंट आ जाता है। जैसे आप इसमें मिक्स करोगे तो इसका मान लो constant 98 डिग्री सेल्सियस कांस्टेंट हो जाता है दोनों का, तो अब अलग नहीं होंगे दोनों क्योंकि azeotropes बन चुका है। अगर उनके बॉइलिंग पॉइंट अलग अलग हैं और इसके अंदर भी अलग अलग हैं तो इसका मतलब वो azeotropes नहीं होगा भाई। अब देखो इसको पूरा कैसे समझोगे, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन नॉट पॉसिबल, तो फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि दोनों ने इसके अंदर कांस्टेंट बॉइलिंग पॉइंट गेन कर लिया। अब दोनों किसके ऊपर बॉइल होंगे, वो 98 डिग्री पे, क्योंकि जैसे मैंने दोनों को ऐड किया तो ये क्या आ जाता है, 98 डिग्री सेल्सियस कांस्टेंट आ जाता है अब, यानी अब ये azeotropic mixture बन चुका है।
बॉईल करने से अब दोनों इकट्ठे बॉईल होंगे अभी ये, तो सेपरेट नहीं हो पाएगा इनमें से कोई भी। ओके, अब देखो फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन नॉट पॉसिबल, तो ये एक्स ए यानी मोल फ्रैक्शन ऑफ ए, वैसे जीटा होता है ये लेकिन बुक में एक्स लिखा जाता है। तो mole fraction of A in liquid phase, mole fraction of A in vapour phase. अब देखो इसको थोड़ा ऐसे समझो, जैसे मेरे पास क्या है ए और बी, सोलवेंट और सोल्यूट है, मैंने मिक्स किया, ए बी क्या हो गया सॉल्यूशन आपके पास। ओके, अब ये क्या बन जाते हैं भाई, azeotropes हो जाते हैं। अब इसके अंदर जो एक्स ए के मोल है, मोल फ्रैक्शन ऑफ ए, वो क्या है, एक्स ए है। ओके, और किस कंडीशन में हो, लिक्विड फेज में। जैसे आप इसको हीट देते हो तो यहाँ ए के मोल आ जाते हैं कुछ। ओके, सेम इसके अंदर बी भी है, तो मोल फ्रैक्शन ऑफ बी यानी बी के मोल हो गए। ऊपर भी जैसे आप हीट करोगे तो वेपर ऊपर जाएंगे तो इनके मोल ऊपर भी जाएंगे, तो ये आ जाता है एक्स बी। अगर ये मोल और ये मोल दोनों इक्वल आ जाते हैं तो इसका मतलब वो क्या होगा, azeotropic mixture होगा। कंडीशन ये होती है, देखो देखो mole fraction of A in liquid phase, mole fraction of A in vapour phase, क्योंकि ऊपर वेपर है और नीचे क्या आपका लिक्विड, तो क्या होगा X A is equal to X A. तो ये एक्स ए क्या है, मोल फ्रैक्शन ऑफ ए कब, लिक्विड फेज के अंदर, और ये क्या है X A, mole fraction of A but किस फेज के अंदर, गैसियस या वेपर फेज के अंदर। अब ये दोनों इक्वल हैं, इक्वल आ जाते हैं तभी तो वो क्या होगा, azeotropic mixture है। अब देखो हम डिस्कस कर रहे थे फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन पे। फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन तभी होता है जब ये दोनों इक्वल ना हो, X A not equal to ये, यानी लिक्विड फेज के मोल फ्रैक्शन और गैसियस फेज के या वेपर फेज के मोल फ्रैक्शन अगर इक्वल नहीं होते तब जाके फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन होता है हमेशा। ओके, उसी तरह बी पे भी यही कंडीशन लागू हो गई। जैसे mole fraction of B azeotropic mixture के लिए mole fraction of B in liquid phase and mole fraction of B in vapour phase दोनों इक्वल होंगे, दोनों जितने मोल यहाँ है, जितने मोल ऊपर है वेपर के अंदर एक्स ए के, सेम एक्स ए के यहाँ होंगे, एक्स बी के जितने मोल यहाँ हैं मोल फ्रैक्शन और इतने यहाँ होंगे, तब जाके वो क्या होगा, azeotropic mixture प्रिपेयर हो जाता है। अगर ये वैल्यू चेंज हो जाती है तो इसका मतलब वो azeotropic mixture नहीं होगा, तो उसका फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन पॉसिबल होता है। जैसे कई बार एग्जाम में पूछ लेते हैं फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन किसका पॉसिबल होगा, जिसके मोल फ्रैक्शन उसी के ए वेपर फेज और लिक्विड फेज दोनों में अगर अलग अलग है तो इसका मतलब उसका फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन हो सकता है। ठीक है, अगर दोनों का सेम हो जाता है ठीक है ना। तो इसका मतलब उसका फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन नहीं होगा। अगर फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन नहीं होता तो इसका मतलब वो क्या है, azeotropic mixture होगा आपका। तो क्या होगा वो, azeotropic mixture. ठीक है, समझ गए भाई ये सभी। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, स्टूडेंट्स को इसमें काफ़ी डाउट रहता है क्योंकि बुक्स के अंदर ये चीज़ें हैं नहीं है। Next, X B is equal to X B. देखो ये एक्स बी क्या है, मोल फ्रैक्शन ऑफ बी किसके अंदर, इन लिक्विड, लिक्विड फेज के अंदर, is equal to X B, ये अलग बी है और ये, ये मोल फ्रैक्शन कब है, जब लिक्विड के अंदर है, और ये एक्स बी का मोल फ्रैक्शन कब है बी का, जब वो वेपर फेज के अंदर। अगर दोनों इक्वल हैं तो इसका मतलब क्या होगा, वो azeotropic mixture. अगर अलग नहीं होंगे तो इसका मतलब क्या होगा, उनका डिफरेंट बॉइलिंग पॉइंट होगा सॉल्यूशन के अंदर, और हम उसका ईजिली फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन कर पाते हैं अभी। ओके, आगे azeotropic mixture दो तरह का होता है। अब टाइप स्टडी कर लेते हैं हम। नाउ टाइप ऑफ azeotrope से पहले हम उसकी डेफिनेशन कर लेते हैं। हमने अब डिस्कस किया था कि कुछ पॉइंट्स थे, कुछ कंडीशन थी azeotropes के लिए। अगर वो कोई सॉल्यूशन वो कंडीशन सेटिस्फाइड करेगा तो इसका मतलब वो एक एजोट्रोप होगा। तो उन पॉइंट्स के बेस पे हम डिस्कस कर लेते हैं डेफिनेशन ऑफ azeotropes, उसके बाद स्टडी करेंगे टाइप्स। तो एजोट्रोप देखो, azeotropic mixture या constant boiling mixture क्या होता है, या azeotropic solution. The solution having definite composition. हमने स्टडी किया था कंपोजिशन और बॉइलिंग पॉइंट क्या हो उनका, डेफिनेट हो, फिक्स हो या Constant हो, लाइक ए प्योर लिक्विड, एक प्योर लिक्विड की तरह। जैसे वाटर का फिक्स हो गया था ना, फिक्स है वाटर का 100 डिग्री सेल्सियस, तो जैसे आप दोनों को मिक्स करोगे तो उनका बॉइलिंग पॉइंट और कंपोजिशन फिक्स होती है। अब is called constant boiling mixture और azeotropic mixture. तो ये मैंने एक स्मॉल सी डेफिनेशन लिखी है, इसमें आप ऐड कर सकते हो ये चीज़ें भी कि एक बाइनरी सॉल्यूशन होगा, क्योंकि बाइनरी सॉल्यूशन होता है, मस्ट कंडीशन है। लास्ट में आप इसमें ये भी ऐड कर सकते हो कि उनके मोल फ्रैक्शन वेपर फेज के अंदर और लिक्विड फेज के अंदर भी क्या होंगे, इक्वल होंगे। ठीक है भाई, ऐसे ये डेफिनेशन अराइज होती है। नाउ अब हम कर लेते हैं इसके types, type of azeotropic mixture या azeotropic solution, या फिर उसका तीसरा नाम था constant boiling mixture. तो दो तरह के होते हैं azeotropic mixture. First one minimum boiling azeotrope, sorry maximum, maximum boiling azeotrope. Second था मिनिमम बॉइलिंग एजोट्रोप। तो एजोट्रोप दो तरह की है, एक मैक्सिमम बॉइलिंग शो करेगा और दूसरा मिनिमम बॉइलिंग शो करेगा भाई। ओके, अब जो मैक्सिमम बॉइलिंग शो करेगा तो उसका वेपर प्रेशर क्या होगा, लेस होगा, क्योंकि जो बॉइलिंग पॉइंट है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है वेपर प्रेशर के, या वेपर प्रेशर इन्वर्सली होता है बॉइलिंग पॉइंट के। जिसका बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा उसका वेपर प्रेशर क्या होता है, कम। ये हम पहले डिस्कस कर चुके हैं अभी ऑलरेडी। अब देखो, अब मैक्सिमम बॉइलिंग azeotrope कौन शो करेंगे, सॉल्यूशन हैविंग नेगेटिव डेविएशन, यानी जो नेगेटिव डेविएट सॉल्यूशन होते हैं वो सभी मैक्सिमम बॉइलिंग azeotropes करेंगे। तो इसके लिए अलग से एग्जाम्पल करने की आपको ज़रूरत नहीं है, सभी एग्जाम्पल्स जो नेगेटिव डेविएशन शो करती हैं, जैसे आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रही हैं, ये सभी एग्जाम्पल्स किसकी हैं अभी, नेगेटिव डेविएशन की। जो नेगेटिव डेविएशन शो करेगा वही क्या करेगा, मैक्सिमम बॉइलिंग azeotrope शो करता है, ठीक है ना। इस कंडीशन से पता लगता है आपको boiling point high, vapour pressure क्या होगा उनका, लेस, लेस वेपर प्रेशर। तो हमने ग्राफ ड्रा किया था लास्ट लेक्चर के अंदर, तो उसमें क्या था, अब देखो पहले सॉल्यूशन हैविंग नेगेटिव डेविएशन। अब नेगेटिव डेविएशन कौन शो करते हैं, यानी वो नॉन आइडियल सॉल्यूशन जो हमने उसके लिए ट्रिक बनाई थी फाइव प्लस फाइव एट, ये था ना, यानी ये नेगेटिव डेविएशन शो करते हैं। अगर आपको ये चीज़ समझ में नहीं आती तो प्लीज़ एक बार लास्ट लेक्चर ज़रूर देखें, उसमें एक्सप्लेन कर रखा है ये सारा जो नेगेटिव डेविएशन शो करते हैं। ओके, अब नेगेटिव डेविएशन की एग्जाम्पल सेम रहेंगी जो मैक्सिमम बॉइलिंग azeotrope की, या मैक्सिमम बॉइलिंग azeotrope की जो एग्जाम्पल्स है वो सारी सॉल्यूशन हैविंग नेगेटिव डेविएशन की होगी। तो हमने लास्ट में ग्राफ ड्रा किया था, उसके अंदर vapour pressure versus mole fraction के अंदर। तो नेगेटिव डेविएशन के अंदर क्या आता था, जो टोटल है, total vapour pressure of solution वो आइडियल से कम आता है। देखो ये तो है टोटल वेपर प्रेशर एक आइडियल सॉल्यूशन का, लेकिन सॉल्यूशन हमारे पास नॉन आइडियल था और नेगेटिव डेविएशन, तो नेगेटिव में क्या होगा, नीचे से आता है क्योंकि सॉल्यूशन कंप्रेस हो जाता था। सॉल्यूट और सोलवेंट को ऐड करते हो तो सॉल्यूशन का जो अमाउंट है वो लेस हो जाती थी, मॉलिक्यूल कंप्रेस हो जाते थे, बिल्कुल क्लोज हो जाते थे, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज़्यादा आ जाती थी, इस वजह से ग्राफ क्या आएगा उनका, नीचे से आता है। ओके, अब इसी ग्राफ के बेस पे हम नेक्स्ट ग्राफ स्टडी करते हैं मैक्सिमम बॉइलिंग azeotrope का। अगर ये ग्राफ आपको अच्छी तरह से अंडरस्टैंड होता है तो ये ग्राफ समझ पाओगे, वरना थोड़ा मुश्किल होता है अभी। अब देखो, तो जो ये पॉइंट था ना जहाँ मैक्सिमम डाउन आता है, तो यहाँ azeotrope क्रिएट होता है अभी, ठीक है ना। इस पॉइंट पे जब मैक्सिमम आपका डाउन आएगा, ये solution having maximum negative deviation, maximum इस पॉइंट पे, इससे नीचे नहीं आएगा ये, तो इसका मतलब ये पॉइंट azeotrope का होगा आपका, ठीक है। अब देखो इसको, अब मेरे पास हमने स्टडी किया था एच सी एल और एक वाटर है, अगर हम दोनों को मिक्स कर देते हैं तो दोनों का जो मिक्सर होगा, जो सॉल्यूशन होगा, वो क्या शो करेगा, मैक्सिमम बॉइलिंग azeotrope. अब मैक्सिमम बॉइलिंग azeotrope क्या होता है कि आपके पास दो कंपोनेंट है, ए और बी, जो दोनों का बॉइलिंग पॉइंट होगा और जो फाइनल बॉइलिंग पॉइंट आएगा आपका सॉल्यूशन का, वो हाई आएगा दोनों के बॉइलिंग पॉइंट से, इसका मतलब मैक्सिमम आ जाता है।
देखो वाटर का बॉइलिंग पॉइंट है 373 केल्विन, HCl hydrochloric acid है तो उसका बॉइलिंग पॉइंट है 188, तो इससे दोनों से ज़्यादा आएगा बॉइलिंग पॉइंट, इस वजह से बोला जाता है इसको मैक्सिमम बॉइलिंग azeotropes. और जो मिनिमम होगा, मिनिमम बॉइलिंग azeotropes में क्या होगा कि जो दोनों का बॉइलिंग पॉइंट है उन दोनों से लो आएगा, नीचे आएगा, उसको बोलते हैं मिनिमम बॉइलिंग एजोट्रोप। तो नेम क्लियर है ना, कैसे नेम लिखा गया ये मैक्सिमम बॉइलिंग एजोट्रोप, जो दोनों का बॉइलिंग पॉइंट है उससे हाई आएगा बॉइलिंग पॉइंट। अब देखो तो ग्राफ आता है टेम्परेचर वर्सेज मोल फ्रैक्शन के बीच में। ये ग्राफ था vapour pressure versus mole fraction के बीच में, और ये ग्राफ किसके बीच में है, टेम्परेचर वर्सेज मोल फ्रैक्शन। अब देखो वाटर और HCl को मैं ऐड कर लेता हूं, तो वाटर क्या था, सॉल्वेंट, HCl क्या था मेरे पास, सॉल्यूट। अब वाटर का बॉइलिंग पॉइंट कितना हुआ 373, HCl का बॉइलिंग पॉइंट कितना होता है 188। जब दोनों को मैं मिक्स कर देता हूं तो उनका जो फाइनल बॉइलिंग पॉइंट है वो कितना आता है 381.6 केल्विन। तो ये हाई चला गया ना दोनों से, तो इसका मतलब ये पॉइंट क्या है आपका एजोट्रोपिक पॉइंट होता है इस पर, यानी एजोट्रोपिक जो मिक्सर होगा उसका बॉइलिंग पॉइंट क्या आएगा अब 381.6 केल्विन होता है अभी, और वो सेम आएगा बिल्कुल इस लाइन पे, क्योंकि यहाँ एजोट्रोप प्रिपेयर हुआ था ना, और इसी की लाइन के नीचे आता है ये बिल्कुल सेम, इस ग्राफ के बेस पे होता है ये सारा। ओके, क्योंकि इस पॉइंट पे एजोट्रोप अचीव होगा, ठीक है ना। अब नेक्स्ट देखो भाई, नेक्स्ट आता है मिनिमम बॉइलिंग एजोट्रोप। तो मिनिमम यानी वेप, जो वेपर प्रेशर होगा आपका, या बॉइलिंग पॉइंट पे कर लेते हैं मिनिमम बॉइलिंग, क्योंकि बॉइलिंग लिखा है, तो मिनिमम बॉइलिंग से मीनिंग क्या होगा कि जो आपका बॉइलिंग पॉइंट आएगा सॉल्यूट और सॉल्वेंट से लेस आएगा, उसको बोलते हैं मिनिमम बॉइलिंग एजोट्रोप। अब मिनिमम बॉइलिंग एजोट्रोप कौन शो करेगा, जो पॉजिटिव डेविएशन शो करते थे, यानी पॉजिटिव डेविएशन के लिए हमने ट्रिक की थी फाइव प्लस फाइव कितना हुआ ट्वेल्व, यानी सोलवेंट, सॉल्यूट और सॉल्यूशन। सॉल्यूशन के अंदर जो मॉलिक्यूल है ए बी इंटरेक्शन वो दूर हो जाती थी, वीक हो जाती थी, तभी उनकी अमाउंट इंक्रीज हो जाती है। अभी फाइव प्लस फाइव ट्वेल्व, ये ट्रिक तैयार की थी हमने। अब ट्वेल्व आ जाता है, इसका मतलब वो क्या शो करेगा, positive deviation, positive deviation show करता है वो, ठीक है। हमने पूरा स्टडी किया था इसको। तो ये पॉजिटिव डेविएशन है, यानी जहां मैक्सिमम डेविएशन आती है पॉजिटिव, तो वहाँ क्या प्रिपेयर होगा आपका, एजोट्रोप प्रिपेयर हो जाता है अभी। तो इस पॉइंट पे क्या होगा आपका, एजोट्रोप प्रिपेयर होता है, ठीक है। अब इसके लिए एग्जांपल ले लेते हैं हम, इथेनॉल प्लस वाटर। अब मिनिमम बॉइलिंग एजोट्रोप कौन शो करेंगे, Solution having positive deviation, यानी पॉजिटिव डेविएशन की सभी एग्जाम्पल्स जो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रही हैं, ये किसकी एग्जाम्पल है सारी? पॉजिटिव डेविएशन की। और यही एग्जाम्पल्स किसकी होगी? मिनिमम बॉइलिंग azeotrope की। क्यों? क्योंकि जिनका वेपर प्रेशर क्या होता है हाई, उनका बॉइलिंग पॉइंट क्या होगा? मिनिमम। ओके, अब वेपर प्रेशर हाई तो बॉइलिंग पॉइंट क्या होगा उनका? मिनिमम आता है। ओके, अब देखो ग्राफ समझो, ये vapour pressure versus mole fraction था किसके लिए? पॉजिटिव डेविएशन के लिए। अब इस पॉइंट के ऊपर क्या आता है आपका? azeotrope. उसी तरह अगर नीचे मैच करोगे मोल फ्रैक्शन वर्सेस टेम्परेचर के बीच में ग्राफ है ये, ठीक है। टेम्परेचर क्या करेगा यहाँ? इंक्रीज करेगा भाई ऊपर जाते टाइम। अब एक साइड मैंने इथेनॉल यूज कर रखा है, दूसरी साइड क्या होगा? वाटर। तो ये क्या आपका सॉल्वेंट और ये क्या आपका सॉल्यूट। एग्जाम्पल में भी हमने डिस्कस किया था इसको। अब इथेनॉल है तो इथेनॉल की अमाउंट कितनी होगी? 95%। ये इसका मोल फ्रैक्शन है इथेनॉल का 0.94, और वाटर की परसेंट कितनी होगी? 5%, यानी ये सॉल्यूट की तरह बिहेव करेगा और मोल फ्रैक्शन कितना होगा इसका? 0.56। ठीक है, तो ये लर्न करना होता है आपको क्योंकि स्पेसिफिक अमाउंट होती है, ये एक्सपेरिमेंटल है चीज़ें। ओके, अब हम ग्राफ ड्रा कर लेते हैं मोल फ्रैक्शन वर्सेस टेम्परेचर के बीच में। ऊपर जाते टाइम टेम्परेचर इंक्रीज करेगा। अब देखो इस साइड किसका ग्राफ है, ये इथेनॉल का, और इस साइड किसके लिए? वाटर। वाटर का बॉइलिंग पॉइंट होता है 373 केल्विन और इथेनॉल का बॉइलिंग पॉइंट होता है 351.5 केल्विन। जैसे दोनों को मिक्स करोगे, टेम्परेचर इंक्रीज करोगे, इस पॉइंट पे आके अब आप क्या देखोगे, पहले जो वाटर है आपने प्योर स्टेट में देखा उसका बॉइलिंग पॉइंट कितना था? 373 केल्विन प्योर स्टेट में। जैसे आपने इथेनॉल का टेम्परेचर देखा प्योर स्टेट में, वो था 351.5 केल्विन। दोनों को मिक्स कर दिया। मिक्स करने के बाद आपने जैसे ही चेक किया उसका टेम्परेचर, वो जो दोनों चीज़ें एक साथ बॉईल हो जाती हैं किस पे? 351 केल्विन, यानी दोनों के टेम्परेचर से कम टेम्परेचर है, तो ये पॉइंट क्या होगा आपका? azeotrope होगा भाई, यानी azeotropic mixture. Azeotropic mixture का जो बॉइलिंग पॉइंट है वो कितना आएगा? 351 केल्विन। तो दोनों से कम आ गया, इसका मतलब वो क्या है? मिनिमम बॉइलिंग azeotrope है। और इसके अंदर क्या है? दोनों से ज़्यादा आ जाता है बॉइलिंग पॉइंट, इसका मतलब ये क्या होता है? मैक्सिमम बॉइलिंग azeotrope. ओके, किसी को कोई डाउट यहाँ तक? अगर आपको फिर भी समझ में नहीं आता, थोड़ा टिपिकल सा टॉपिक है, तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा इस वीडियो को आप एक बार ज़रूर देखें, रिपीट करें इस वीडियो को। थोड़ा सा टिपिकल टॉपिक है ये, लेकिन आप एक या दो बार देखोगे तो आपको क्लियर हो जाता है टॉपिक। फिर भी अगर आपको कोई डाउट रहता है तो मेरे कमेंट बॉक्स में आप प्लीज़ राइट कर सकते हो। ठीक है, तो ये था आपका कंप्लीट टॉपिक azeotropes के बारे में। Thank you, have a nice day.